Dutch cut, slant cut, stub cut.
Weak branches है, उनको हमने रखना है। जैसे ये है, इसमें स्प्रूटिंग कहीं भी नहीं दिख रही है आपको। जब मैं यहाँ इसको क्लिक करूंगा आगे से ये सारा स्प्रूटिंग में कन्वर्ट हो जाएगा।
सबसे पहले मेरी तरफ से प्यार भरा आदाब, अस्सलाम वालेकुम। स्वागत है एक न्यू व्लॉग में। उम्मीद करता हूं कि आप सब ठीक होंगे। सुबह की शुरुआत हो चुकी है। नाजरीन, आज बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो आने वाली है। I hope आप पूरी वीडियो वॉच करेंगे। जम्मू कश्मीर डिस्ट्रिक्ट कठुआ तहसील बनी में नाजरीन हार्टिकल्चर ने काफी तरक्की की है चंद सालों से। गवर्नमेंट भी किसानों की बहुत बड़ी हेल्प कर। गवर्नमेंट किसानों को ultra high density out of country Italian apples पेड़ तकसीम कर रही है सब्सिडी पर। काफी किसानों को इससे फायदा पहुंच रहा है। इस वक्त रूबरू हूँ तहसील बनी पंचायत लवांग नॉर्थ में। फरीद अली ने गवर्नमेंट की हेल्प से एक बगीचा यहाँ पर लगाया है। ऑलरेडी इनके पास एक और भी बगीचा है। नाजरीन, हमारी पंचायत में ये पहला एक बगीचा वजूद में आया है। नाजरीन, इनके लखते जिगर अब्दुल रज्जाक जो कि फिजिकल टीचर भी हैं, इन्हें काफ़ी नॉलेज है। मुझे उम्मीद है कि आप आज की वीडियो देखकर कमेंट्स ज़रूर करेंगे। नाजरीन, ऐसे होते हैं मेहनत करने वाले लोग, दिन रात नहीं देखते हैं, फिर होते हैं वो जिंदगी में सक्सेसफुल। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
फरीद अली जी, आपको ये कब शौक हुआ कि मुझे बगीचा लगाना चाहिए?
असल में ये हम हमको बहुत देर से ही शौक है, पहले से लगा ले हम, आज से तीस साल से पहले लगा रहे हैं।
आपके पास तो ऑलरेडी एक बगीचा भी है,
पहले वाला। हाँ,
एक आपने नया बगीचा तैयार कर लिया है गवर्नमेंट की हेल्प से सब्सिडी पर, तो कैसा लगा आपको?
जी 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 जी। लेकिन डिपार्टमेंट ने भी हमारे साथ बहुत मदद की है, डिपार्टमेंट ने, महकमे ने, वो भी गाइड करता रहा हमें।
अभी मैं बातचीत करने वाला हूँ फरीद अली के लखते जिगर फिजिकल टीचर भी हैं, इनके पास बहुत नॉलेज है। बगीचा इन्होंने लगाया है, इसमें कांट छांट, प्रोनिंग, ग्राफ्टिंग, गुडाई बहुत ही ज़रूरत होती है। ये पेड़ जो है एप्पल का, ये बाहर से लाया गया है, इटली से। अब्दुल रज़ाक जी, गवर्नमेंट ने आपकी काफ़ी हेल्प की है, आउट ऑफ कंट्री से इटालियन पेड़ एप्पल के, उनका बगीचा आपने लगाया है। एक मिसाल कायम की है आपने हमारे पंचायत लवांग में। बगीचे में खासकर इंटरेस्ट रखते हैं। ये काम आपने कहाँ से सीखा है? प्रोनिंग करना, ग्राफ्टिंग करना, मतलब इनकी देखभाल, कांट छांट करना, ये कहाँ से आपने सीखा है?
सबसे पहले all praises and thanks be to Allah the Lord of Alameen mankind jinns and all that exist कि जिस ऊपर वाले ने हमें इतना दिमाग दिया है, अशरफुल मखलूक़ात इंसान को बनाया है तो हर बंदे को अपना दिमाग दिया हुआ है, उसको सोचने की सलाहियत दी है, समझने की सलाहियत दी है, देखने की सलाहियत दी है, उसको अपने पॉजिटिव वे में उसको यूज़ करना है।
ठीक।
मुझे इंटरेस्ट जो है, हमारे एक कहावत है कश्मीरी में, कुकर तशन पूत हैशन।
ठीक।
मतलब जैसे माँ बाप करते हैं तो कई जो है उनके आगे जो है बच्चे होते हैं वो सीखते हैं। मुझे अपने वालिद ने जो है बीस पच्चीस साल पहले से पेड़ लगाया हुआ है, एक बगीचा हमारा लगा हुआ है जहाँ पे ढाई तीन सौ पेड़ अखरोट के सेब के भी है, डिफरेंट टाइप्स के। तो तब से मुझे मतलब शौक हुआ है, मतलब मैं श्रीनगर में गया, वहाँ पे शोपियां में गया, हैदरपुरा में गया, तो वहाँ पे मैंने ये प्रोनिंग भी सीखी है और बहुत इंटरेस्ट है मुझे। मैं रात दिन एक ही काम करता हूँ, बस वीडियो देखता हूँ इनकी। श्रीनगर के बहुत सारे ब्लॉग जो है, बहुत सारे यूट्यूब चैनल, उनको मैंने सब्सक्राइब किया हुआ है, उनको मैं देखता रहता
अब्दुल रज़ाक जी, आप एक हमारी पंचायत लवांग में एक मिसाल कायम कर रहे हैं, काफ़ी बदलाव ला रहे हैं, लोगों को काफ़ी इंटरेस्ट हो रहा है कि हमें भी बगीचा लगाना चाहिए।
हूँ। ये एक डिफरेंट बगीचा है, मतलब बाकी पेड़ों से ये हटके।
ठीक।
बगीचे का नाम है U H D P, ultra high density plants. इसका मतलब क्या है कि इसमें जो है पेड़ जो है दो दो से लेकर ढाई फीट तीन फीट के दरमियान में लगते हैं, पेड़ टू पेड़ जो डिस्टेंस होता है।
ठीक।
इसमें एक टाल स्पिंडल होता है। टाल स्पिंडल का मतलब जैसे ये आप देखते हैं, ये लीडर है इसका, इसमें सिर्फ एक लीडर होता है टाल स्पिंडल में। इस लीडर के डोमिनेंट जो है, ये प्रोमिनेंट भी होता है और डोमिनेंट भी होता है, और प्रोमिनेंट भी और डोमिनेंट भी होना चाहिए।
ठीक।
हमने सबसे ज़्यादा फोकस करनी है लीडर पे, और इसमें हमने रखनी है वीक वीक्स ब्रांच, उनको हमने रखना है।
ठीक।
और इसमें स्पाइरल वे में होनी चाहिए सारी ब्रांचेस, जितनी भी है एक दूसरे के अपोजिट ब्रांचेस नहीं होनी चाहिए, स्पाइरल वे में होनी चाहिए। और क्या होता है इसमें जो कम्पीट करेगी लीडर को पचास परसेंट से बिलो तक, मतलब पचास परसेंट चालीस परसेंट, उसको हमने यहाँ से स्टब कट मार के उसको हमने क्या करना है, स्लांट कट दे के, स्लांट होता है तिरछा कट लगा के उसको डच कट लगा के वहां से एक न्यू ब्रांच निकलेगी नेक्स्ट ईयर में।
ठीक।
ये है इसका मेन एक। और कटिंग जो इसकी प्रूनिंग है ये यूनिक है, ये आम बंदे की बात नहीं है। इसमें किस हिसाब से प्रूनिंग करनी है, कौन सा हेड बैक किसको बोलते हैं, डच कट क्या होता है, स्लांट कट क्या होता है, हेड बैक क्या होता है। अगर लीडर हमारा ऐसे ब्लाइंड में जा रहा है तो यहाँ पे कोई शाखा आ नहीं रही है, अब हमें वहाँ पे शाखा चाहिए, वो आएगी कैसे?
ठीक। ठीक।
जब तक हम नहीं लीडर के टॉप पे पाँच इंच नीचे उसको कट नहीं मारेंगे, हेड बैक मारेंगे, जब हेड बैक मारेंगे हम तो यहाँ ये, ये सारी जो है ब्रांचेस इसमें आना शुरू हो जाएंगी।
हमारी तहसील में लोग बड़ी खुश हैं, वो भी बगीचा लगाना चाहते हैं, उनको इंटरेस्ट भी है, मगर बगीचा लगाने से पहले उनको क्या करना चाहिए, किन किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए?
Success is the vehicle which moves on the wheel.
गाड़ी की कामयाबी उन चार पहियों के ऊपर है जो रात दिन मेहनत करते हैं, चाहे गर्मी हो, बर्फ़ हो, बारिश हो, कीचड़ हो, उन टायरों को जाना जाना पड़ता है। उसको बोलते हैं नेम्ड हार्ड वर्क। सबसे ज़्यादा वर्क वो करते हैं टायर। बट लेकिन journey is impossible without fuel. तब तक सफ़र इम्पॉसिबल है जब तक गाड़ी के अंदर तेल ना हो। वर्क बनना है जब तक हम हार्ड वर्क नहीं बनेंगे। दूसरे के ऊपर दूसरा जो है सेल्फ कॉन्फिडेंस, फिर यकीन होना चाहिए, एतमाद होना चाहिए अपने काम के ऊपर। मैं ये चीज़ कर रहा हूँ, जैसे हम डे नाइट डे यहाँ आते रहते हैं, लोग हंसते हैं, लोग बोलते हैं यार कहाँ जा रहे हैं? जी खेत में। वो हंसते हैं यार क्या कर रहे हैं आप। अब हम हमें पता है इसका बेनिफिट क्या है, क्या होने वाला है, इसमें तरीका क्या है, वो सीख रहे हैं हम नई टेक्निक्स।
ठीक
और इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा। मैं तो एक हेल्प करता हूँ अपने फादर के साथ, सुबह शाम या संडे होता है उस दिन मैं आता हूँ बगीचे में, या सुबह शाम तो मैं कंटिन्यू आता रहता हूँ यहाँ पे।
ज़्यादातर तो आपके फादर साहब ही होते हैं यहाँ पर, आप तो सुबह शाम ही आते हैं, उनकी हेल्प करते हैं।
हाँ जी हाँ जी। बाकी सुबह सुबह शाम में कंटिन्यू बगीचे में आता है। जी जी। तो बाकी इसमें जो है बहुत सारी सीखने वाली चीज़ें हैं, टेक्निक्स है इसमें, प्रोनिंग कैसे की जाए, कौन सी टहनी काटनी कौन सी नहीं काटनी है, लीडर क्या होता है, हेड बैक क्या होता है, डच कट क्या होता है, स्लांट कट क्या होता है।
ठीक ठीक ठीक। ब्लैक कलर की पाइप भी लगाई, इसका मकसद क्या है?
ये है ड्रिप इरिगेशन।
ठीक
इसमें एक एक फीट के ऊपर होल बने हुए हैं, पीछे वहाँ पे हमारा फिल्टर प्लांट लगा हुआ है, वहाँ पे फिल्टर होके पानी आता है, टंकी लगी हुई वहाँ से, वहाँ से हम जब ऑन करते हैं, बाल जब खोलते हैं तो ये बूंद बूंद पानी गिरता रहता है पेड़ों के बीच में भी।
ठीक।
फिट फिट के ऊपर इसके होल बने हुए हैं। जो आप
फ्रंट में जो है एंटी हेल नेट जो है, आसान लफ्जों में जाली भी कहते हैं, इस इसका मकसद क्या है?
इसका मकसद है, पहले आपने बोल दिया कि एंटी हेल नेट, मतलब जब ओले पड़ेंगे तो ये इसको मतलब बचाएंगे। हमारे जो जब फ्लावरिंग होगी इस पर तो हमें जो है ऊपर से हेल नेट जब भी जितने भी मर्जी गिरेंगे उतने इनको नीचे नुकसान कुछ नहीं होगा। और जो भी पंछी है, ये उड़ने वाले जानवर है, वो भी इनको नुकसान नहीं करेंगे। ये अभी हमने बंद की हुई है ये जाली।
मतलब टैली सिस्टम,
ये सारा के सारे प्लांट जो है इन वायरिंग के ऊपर ये खड़े हैं। ये जो वायरिंग वो दिख रही है आपको, ये पाइप के साथ एक वायर यहाँ पे, दूसरी वायर ये है, तीसरी ये है, चौथी ये है।
ठीक,
ये एक ये मतलब हमने अपोजिट में नहीं रखे, ये स्पाइरल वे में है, एक इधर से एक उधर से, एक उधर से एक इधर से। ये सपोर्ट करती है इनको। हमने देखो यहाँ पे ये बांधा भी हुई है, इस तार के साथ हमने इसको सपोर्ट दी है इस पेड़ को। अगर ये वायरिंग नहीं होती ये पेड़ गिर सकते हैं बिल्कुल।
गिर सकता, नुकसान हो सकता है।
ये नीचे है ही नहीं, ये छः इंच टोटल नीचे डेप्थ है इन पेड़ों की जड़ें।
आपने जब ये पेड़ लगाए सेब के, इनका डिस्टेंस आपने रखा तीन से तीन foot,
तीन feet, plant to plant तीन feet and pole to pole now feet. जो बीच में हमारा चलने का रास्ता है वो नौ फीट का होना चाहिए।
नौ फुट है, ठीक है। तो इसमें आपने जो मिट्टी वगैरह है, इसमें कौन सी खाद वगैरह मिलाई थी उस वक्त आपने?
जब हमने पेड़ लगाए थे उस वक्त हमने बर्मी कंपोज का एक खाद लाई थी, गोबर लाया था कठुआ से, जो कि तीस रुपये पर केजी मिली थी हमें। वो हमने लाई थी तो हमने इसके अंदर नीचे मिक्स की मिट्टी में, और हमने डाया और पोटाश को मिक्स करके हमने नीचे इसमें जो बेड हमने बनाया था, एक ड्रेन बनाई थी हमने, जिसकी डेप्थ जो है छः फीट थी और विड्थ थी हमने एक फीट थी। तो उसमें हमने वो मिक्स करके उसकी वजह से ये इनकी ग्रोथ जो है पेड़ों की बहुत अच्छी स्ट्रांग इसका लीडर बन रहा है।
कितना डिस्टेंस पर हमने इनकी ब्रांचेस रखनी है?
एक्सपर्ट्स, कुछ एक्सपर्ट्स ये बोलते हैं कि हमारी जो घुटना है, ये नी जो है, इसके ये बेड लेवल जो है यहाँ से इस नी के ऊपर हमारी होनी चाहिए।
ठीक,
लेकिन कुछ एक्सपर्ट्स ये बोलते हैं कि बंदे की नी जो है, बंदे की टांग जो है, ये कहीं की लंबी होती है और कहीं की छोटी होती है, वो पैंतालीस टू पचास सेंटीमीटर का।
छोटी भी होती है।
तो हमारा हाथ जो है कम से कम पंद्रह सेंटीमीटर का, एक दो और तीन, यहाँ से इसकी ब्रांचेस हमने शुरुआत जो है नीचे वाली ब्रांचेस यहाँ से हमने रखनी है।
ठीक, बस यहाँ से ब्रांचेस निकल गए। खासकर मैं सफ़ेदी की बात करूँ, ये किस सीज़न में लगाई जाती है यहाँ?
ये हमने लास्ट मंथ में नवंबर में लगाई थी। ये चूना है, सफ़ेदी और चूने में फ़र्क है।
ठीक,
जो सफ़ेदी हम पानी में डालेंगे वो उबलती नहीं है और गर्म नहीं होती है, वो सफ़ेदी होती है। एक चूना होता है जो पत्थर, जिसमें पत्थर टाइप होते हैं, वो उबलता है और गर्म होता है, वो इसके लिए बेटर रहता है क्योंकि वो गर्म होता है, हीट देता है इसको, इसको सर्दी से बचाता है। उसमें हीट होती है चूने के अंदर। उसमें एक हमने दवाई डाली जिसका नाम है नीला थोथा।
स्प्रे वगैरह किस सीज़न में आप करते हैं, कितने टाइम में, साल में कितनी बार करनी पड़ती है?
हमने तो तीन चार बार इसकी पहले स्प्रे की, कुछ एक फंगस भी लगी हुई थी, वो उसके लिए हमने कंसल्ट किया, कंसल्ट करके डिपार्टमेंट से, तो उनने बताया कि ये मेडिसिन इसमें डालो, तो हमने फिर वो दवाई डाल के तो इसमें जो भी आए थे ना फंगस, वो ख़त्म हो गए सारे।
ठीक, स्लांट कट, स्टब कट किस तरीके से की जाती है?
देखो इसमें रूल है, हाई डेंसिटी में रूल है, ये टॉल स्पिंडल में रूल है कि जितनी भी हमारी कमज़ोर ये ब्रांचेज है इनको हमने रखना है, जितनी भी वीक ब्रांचेज है उनको हमने रखना है। जैसे ये है, इसमें स्प्रूटिंग कहीं भी नहीं दिख रही है आपको। जब मैं यहाँ इसको क्लिक करूंगा आगे से, ये सारा स्प्रूटिंग में कन्वर्ट हो जाएगा, ये हमारे इसमें सारे फेदर आ जाएंगे फिर। और हमने क्या करना है कि जैसे हमारा पेड़ टू पेड़ तीन फीट का डिस्टेंस है, तो करना क्या हमने कि ये वाली जो इधर से ब्रांचेज आ रही है इसको हमने डेढ़ फीट के ऊपर क्लिक करना है, ये वाली जो इधर से ब्रांचेज आएगी इसको भी हमने डेढ़ फीट पे क्लिक करना है। यहाँ पे इसको हेड बैक देना है, ब्लॉक करना है, ताकि इस सारे स्प्रूटिंग में कन्वर्ट हो जाएंगी। एक नंबर। दूसरी बात यह है जो अप रूट, जो वर्टिकल में जो भी टहनियाँ हैं उनको रखना नहीं है हमने, उनको काटना है। उनको हमने यहाँ से क्लिक देंगे ताकि ये स्प्रूटिंग में कन्वर्ट हो जाएंगी। हमने रखना है वर्टिकल, ये हॉरिजेंटल में जितनी भी टहनियाँ हैं, जितनी भी ब्रांचेज हैं, उनको हमने ये हॉरिजेंटल में रखना है।
झुका के रखना।
स्पाइरल वे में, स्पाइरल वे में मतलब इन द सेंस कि हमने अपोजिट ये ब्रांचेज नहीं होनी चाहिए। जैसे इसमें इसकी डायरेक्शन इधर है, इसकी डायरेक्शन इधर है, इसकी डायरेक्शन इधर है, और इन हमने उनको रस्सी से बांध के उनको हमने बेंड करना है, ताकि बेंड करने के इनका ये मकसद है कि इनकी ग्रोथ थोड़ा स्लो हो जाती है, ताकि इनको फ्रूट ज़्यादा आता है। ये मतलब एक दो साल तक चलेगी। अगर ये जो टहनियाँ ऊपर को रहती है इनकी ग्रोथ ज़्यादा होती है और ये न्यूट्रिशन ज़्यादा खाती है और हमारे लीडर को थोड़ा ये कमज़ोर करती है। ब्रांच कंपीट करेगी लीडर को पचास परसेंट या पचास परसेंट से बिलो, उसको हमने डच कट लगा के, स्टब कट लगा के, स्लांट स्लांट उस डायरेक्शन में काट के, स्लांट क्या होता है, तिरछा कट मारना है। मतलब ये एक्सपर्ट्स बोलते हैं कि यहाँ जहाँ जहाँ हमारा गांठ आ रहा है इतना यहाँ तक स्टब कट स्टब कट होता है, इस लीडर के नज़दीक में जाके हमने एक स्लांट कट करना है। स्लांट कट क्या होता है? तिरछा। जब क्योंकि ये कम्पीट कर रही है इसको, लीडर को कम्पीट कर रही है, ये न्यूट्रिशन ज़्यादा खा रही है, तो इसको ये ग्रोथ नहीं होने दे रही है। तो इसको जब मैं स्लांट कट मारूंगा तिरछा, तो यहाँ पे होगा क्या फिर, यहाँ पे एक न्यू जो है शाख निकलेगी नेक्स्ट ईयर में, वो वीक ब्रांच आएगी।
हाँ, ब्रांच आएगी यहाँ ठीक।
हमारा मकसद है कि वीक ब्रांचेस जितनी नहीं ज़्यादा उतनी हमने इस पर वीक ब्रांचेस रखनी है, लानी है।
अच्छा, ये स्प्रूटिंग बीमा क्या होता है? कई लोग ऐसे भी जो नावाकिफ होते हैं, ज़्यादा बीमा होता है उसी को काट देते हैं।
मलिक साहब मैं आपको बताऊं, ये जैसी हमारी ब्रांच है, बिल्कुल वीक ब्रांच है, बढ़िया ब्रांच है इसमें, और जो एक्सपोर्ट बोलते हैं इसमें टॉल स्पिंडल में रखनी वीक ब्रांचेज है, लेकिन हमें इस ब्रांच में कम से कम चार पाँच छः फ्रूट चाहिए, पाँच छः एप्पल चाहिए। है क्या इसमें? इसमें एक फ्रूट आया हुआ है आगे, जैसे यहाँ पे एक डोडी जिसको बोलते हैं हम, एक है, तो हमें एक सेब नहीं चाहिए, हमें चाहिए कम से कम चार पाँच सेब इसमें।
हाँ,
वो आएंगे कैसे? जब तक इसको मैं हेड बैक करूंगा, इसको मैं थोड़ा सा क्लिक करूंगा आगे।
नोचिंग के बारे में ज़रा बताएं ताकि लोगों को पता चले।
मलिक साहब मलिक साहब मलिक साहब हमें हर पाँच इंच छः चार इंच के ऊपर हमें एक ये टहनी चाहिए, शाख चाहिए हमें। जैसे इसमें यहाँ पे शाख है ही नहीं, ये सारा प्लान है, तो हमें अब यहाँ पे शाख चाहिए। वो आएगी कैसे? एक्सपर्ट ये बोलते हैं जैसे हमारे यहाँ पे एक आई निकली हुई है, यहाँ एक ब्रांच है, यहाँ से ऊपर कम से कम पाँच इंच का डिस्टेंस है। मुझे क्या करना है, इस आई के ऊपर एक नोचना है, इसको चाकू के साथ थोड़ा सा कट मारना है। इससे होगा क्या मैं आपको बताता हूँ। ये जैसे मैंने यहाँ पे इसको नोचा, नेक्स्ट ईयर यहाँ पे एक यहाँ पे न्यू ब्रांच निकलेगी, जनरेट हो गई।
अब्दुल रज़ाक जी, जब आपने ये पेड़ लगाए थे छोटे छोटे, ये एक ही कतार में लगाए गए, क्या उस वक्त आपके साथ एक्सपर्ट थे यहाँ पर?
हाँ जी, वो कंपनी वाले आए थे, उन्होंने पहले हमें बताया था कि आपने ड्रेन निकालनी है एक थ्रू आउट, जो एक कनाल में हमने ये बगीचा लगाया, एक कनाल में 162 पेड़ लगते हैं।
ठीक।
तो हमने जब ड्रेन निकाली पूरी, उन्होंने बताया कि इसकी डेप्थ जो है ड्रेन की छः इंच होनी चाहिए और विड्थ जो है बारह इंच होनी चाहिए। उसके बाद वो एक्सपर्ट्स आए थे, उन्होंने और हम डिप किए इन पेड़ों को।
और आपकी हेल्प पूरी की थी।
हाँ जी हाँ जी हाँ।
जम्मू कश्मीर के या हिमाचल के सेब है, इनसे ये सेब डिफरेंट है क्योंकि ये आउट ऑफ कंट्री का सेब है।
ये आज की डेट में ये H D P, U H D P, ultra high density plant जो है ये थ्रू आउट इंडिया में लग रहे हैं। मतलब जहाँ जहाँ इसका एटमॉस्फेयर के हिसाब से हिमाचल हो गया, श्रीनगर कन्वर्ट कर रहे हैं, ट्रेडिशनल जो भी ऑर्चर्ड थे उनको कन्वर्ट कर रहे हैं लोग, उखाड़ के काट रहे, काट के।
ठीक।
इनमें ज़्यादा फ़ायदा, इनमें इसलिए फ़ायदा है कम ज़मीन में ज़्यादा पेड़ लगते हैं।
ये पेड़ जो है एक किस्म के हैं या डिफरेंट किस्म के हैं?
नहीं मलिक साहब, ये इसमें इस बगीचे में है चार किस्म की वैरायटी लगी लगाई गई है।
ठीक।
वो जो रो आपको दिख रही है लास्ट में वो है किंग रोट एम ट्रिपल वन, वो फर्स्ट रो में।
ठीक।
और ये जो सेकंड रो है ये आपको दिख रही है इधर, ये सेकंड रो, इसमें है गाला बी एम डब्ल्यू, इसमें गाला B M W four plus, King rot M eleven four plus है इसमें ये वैरायटी। और ये जो आपको तीसरी रो दिख रही है उधर, उस रो में है Gala B M triple four plus.
ठीक।
Malik साहब, आपको जो ये पेड़ दिख रहे हैं यूनिक है, ये पाँच छह पेड़ है। इन पेड़ों का नाम जो है गाला सिंचो रेड एम नाइन है ये। ये इनका आपको दिख, नीचे दिख रहा है, ये यूनिक है, डिफरेंट है उन पेड़ों से।
टाइम टू टाइम स्प्रे करना, कांट छांट करना, प्रोनिंग करना, बारे में पूरा नॉलेज होना चाहिए। मशीन स्टार्ट कर रहे हैं, इन्होंने अपनी स्प्रे मशीन लाई है पैंतीस हजार रुपए की, अपना पैसा खर्च किया है। वीडियो को करते हैं एंड, लाइक्स कमेंट्स, वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं अगले व्लॉग में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया, खुदा हाफिज।